जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Study Platform में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग घटना चक्र के विश्व की भूगोल की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए भूकंप से रिलेटेड सवालों को देखने वाले हैं। इससे पहले मैंने दोस्तों ज्वालामुखी से रिलेटेड सवालों को कवर कर दिया है, तो जिन लोगों ने उस वीडियो को जाकर नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख लें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आपसे कुछ कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। साथ ही साथ अगर ये वीडियो पसंद आए दोस्तों तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें। तो चलिए दोस्तों आज के फर्स्ट क्वेश्चन के साथ इस डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों फर्स्ट सवाल है हमारा भूकंप से रिलेटेड, भूकंप के समय किन तरंगों का उद्भव होता है? तो याद रखना है दोस्तों भूकंप के समय किन तरंगों का उद्भव होता है, तो पी एस एल, ठीक है, क्या होता है? प्राइमरी, सेकेंडरी और लव वेव। पीएसएल का यही फुल फॉर्म होता है दोस्तों, पीएसएल यानी प्राइमरी, सेकेंडरी और लव वेव भी इसे कहा जाता है, याद रखना है आपको। तो भूकंप के समय जो है, जो है दोस्तों पीएसएल तरंगों का उद्भव होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन क्या दोस्तों, डी। भूकंप के दौरान तीन प्रकार के भूकंपीय तरंगे उत्पन्न होती है, कौन सा? प्राइमरी जिसे पी से सूचित किया जाता है, सेकेंडरी और धरातलीय जिसे हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, सरफेस वेव भी कहा जाता है। धरातलीय तरंगों के दो रूप माने जाते हैं, कौन कौन सा दोस्तों? तो एल तरंग और रेलिंग तरंग, याद रखना है, दोनों के दोनों महत्वपूर्ण फैक्ट्स हैं। नेक्स्ट है दोस्तों भूकंपीय छाया क्षेत्र से संबंधित निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प को चुनिए। कथन है एक भूकंप का छाया क्षेत्र दूसरे भूकंप के छाया क्षेत्र से सर्वथा भिन्न होता है। दूसरा कथन है भूकंप लेखी भूकंप अधिकेंद्र से 105 डिग्री के बाहर किसी भी दूरी पर P एवं A दोनों तरंगों का अभिलेखन करता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ए सही है किंतु आर गलत है, यानी ये वाला स्टेटमेंट सही है और ये गलत है। यानी क्या कह रहा है दोस्तों कि एक भूकंप का छाया क्षेत्र दूसरे भूकंप के छाया क्षेत्र से सर्वथा भिन्न होता है, ये स्टेटमेंट सही है। लेकिन ये जो दिया गया है दोस्तों, लेकिन ये जो दिया गया है दोस्तों कौन सा, एक मिनट दोस्तों, हाँ, लेकिन ये जो स्टेटमेंट दिया गया है दोस्तों भूकंप लेखी भूकंप अधिकेंद्र से 105 डिग्री के बाहर किसी भी दूरी पर P एवं S दोनों तरंगों का अभिलेखन करते हैं, यह स्टेटमेंट जो है दोस्तों गलत है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। अब ये लेटेस्ट सवाल भी है दोस्तों। तो भूकंप लेखी लेखी यंत्र पर दूरस्थ स्थानों से आने वाली भूकंपीय तरंगें अभिलेखित होती है। हालांकि कुछ ऐसे भी क्षेत्र हैं जहां कोई भी भूकंपीय तरंग अभिलेखित नहीं होती है, ऐसे क्षेत्र को भूकंपीय छाया क्षेत्र कहा जाता है दोस्तों, याद रखना है। विभिन्न भूकंपीय घटनाओं के अध्ययन से ज्ञात होता है कि एक भूकंप का छाया क्षेत्र दूसरे भूकंप के छाया क्षेत्र से सर्वथा भिन्न होता है। वैज्ञानिकों का मानना है कि भूकंप अधिकेंद्र से कितना डिग्री के बीच होता है दोस्तों? तो याद रखना है 105 डिग्री से 145 डिग्री के बीच का क्षेत्र पी और एस तरंगों के लिए छाया क्षेत्र है। एस तरंगों का छाया क्षेत्र पी तरंगों के छाया क्षेत्र से क्या होता है दोस्तों? अधिक विस्तृत होता है। अगेन वीवीआई यह पॉइंट्स है दोस्तों, ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है रिंग्स, रिंग ऑफ फायर संबंध है, तो याद रखना है रिंग ऑफ फायर किससे संबंध है दोस्तों? राइट आंसर इसका हो जाएगा 1 2 3, यानी रिंग ऑफ फायर जो है दोस्तों भूकंप से संबंधित है, ज्वालामुखी से संबंधित है, और ये कहाँ पर अवस्थित है दोस्तों? तो प्रशांत महासागर से संबंधित है, यानी अवस्थित है दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा 1 2 3 ए। तो दोस्तों अब इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं रिंग ऑफ फायर थे। तो रिंग ऑफ फायर प्रशांत महासागर क्षेत्र में भूकंप तथा ज्वालामुखी से प्राय प्रभावित परिक्षेत्र है। इस पेटी में संपूर्ण विश्व के लगभग 90% भूकंपों का अनुभव किया जाता है। यहाँ भूकंप के लिए चार प्रमुख दशाएं सुलभ हैं। कौन कौन सा है दोस्तों? सागर तथा स्थल भागों के मिलन बिंदु, नवीन मोड़दार पर्वतीय क्षेत्र, ज्वालामुखीय क्षेत्र, विनाशी प्लेट सीमाओं का अपसरण। इस क्षेत्र में Chile, California, Alaska, Japan, Philippines, New Zealand तथा मध्य सागरीय भागों में भूकंप के विस्तृत क्षेत्र आते हैं दोस्तों। फिर है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है रिक्टर स्केल एक लघु गणिकीय यानी लॉगरिथम माप क्रम है तथा इसके फलस्वरूप परिमाण मात्रक में एक की वृद्धि आयाम के लिए 10 के गुणक को निरूपित करती है। पहला स्टेटमेंट दिया गया। रिक्टर स्केल में प्रत्येक पूर्णांक पठन पर ऊर्जा पूर्ववर्ती पूर्णांक पठन की ऊर्जा के सौ गुनी सौ गुना होती है। राइट आंसर क्या है दोस्तों? <coughs> सॉरी, राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए केवल सही होगा, यानी रिक्टर स्केल एक लघु गणिकीय मापक्रम है तथा इसके फलस्वरूप परिमाण मात्रक में एक की वृद्धि आयाम के लिए 10 के गुणक को निरूपित करती है। यह स्टेटमेंट सही है दोस्तों, जबकि सेकेंड स्टेटमेंट जो दिया गया है वो गलत है। अब रिक्टर स्केल से संबंधित बातें देखते हैं दोस्तों। भूकंपीय परिमाण का मापन रिक्टर स्केल एवं तीव्रता का मर्केली स्केल पर किया जाता है। रिक्टर स्केल का आविष्कार वर्ष 1935 में चार्ल्स एफ रिक्टर ने किया था। रिक्टर मापन लघु गणितीय पैमाना है, यानी लॉगरिथमिक स्केल पर आधारित होती है, जिसकी संख्या कहाँ किसके किसके बीच होती है दोस्तों? तो 1 से 10 के बीच अंकित होती है। प्रत्येक अंक जो है दोस्तों सिस्मोग्राफ पर 10 गुना आयाम, वहां पर कितना दिया हुआ था? 100 गुना दिया हुआ था, इसलिए गलत था, की वृद्धि को प्रदर्शित करता है, जबकि प्रत्येक अंक पर ऊर्जा 32 गुना मुक्त होती है। एक, एक अंक मापन की भूकंपीय तरंग 6 ounce T N T, ounce of T N T ऊर्जा निर्मुक्त होती है। नेक्स्ट है दोस्तों, भूकंप के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भूकंप की तीव्रता को मर्केली स्केल पर नापा जाता है, सही बात है। भूकंप का मैग्नीट्यूड विमुक्त ऊर्जा की माप है। भूकंप के मैग्नीट्यूड भूकंप तरंगों के आयाम के सीधे मापनों पर आधारित है। और क्या है दोस्तों?
रिक्टर स्केल में हर पूर्णांक विमुक्त ऊर्जा के परिणाम में सौ गुनी वृद्धि का निर्देशन दर्शाता है। सौ गुनी नहीं होता दोस्तों, कितना होता है? दस गुनी होता है। इसमें स्टेटमेंट वन टू थ्री सही है। पहला तो हमने सही बोला भी था दोस्तों। भूकंप का जो मैग्नीट्यूड होता है क्या दर्शाता है दोस्तों? तो ऊर्जा की माप को दर्शाता है, याद रखना। अब भूकंप के मैग्नीट्यूड भूकंपीय तरंगों के आयाम के सीधे मापनों पर आधारित होती है, यह भी स्टेटमेंट जो दिया गया है वो सही है दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है दोस्तों। भूकंप के परिमाण एवं तीव्रता का मापन जो है दोस्तों रिक्टर स्केल और मर्केली स्केल पर किया जाता है, अतः कथन एक सही है। भूकंप की तीव्रता विमुक्त ऊर्जा यानी रिलीज्ड एनर्जी की सूचक होती है। भूकंपीय तरंगों की तीव्रता से टीएनटी के छः औंस के बराबर ऊर्जा क्या होती है दोस्तों? तो विमुक्त होती है, जबकि आठ तीव्रता के भूकंप से टीएनटी के छः मिलियन टन के बराबर ऊर्जा विमुक्त होती है, याद रखना है। अर्थात रिक्टर स्केल पर अंकित एक से दस तक की संख्या को यदि देखा जाए तो प्रत्येक अंक भूकंपी मापी यंत्र पर दस गुने आयाम को तथा बत्तीस गुना ऊर्जा वृद्धि का निर्देशन करता है। नेक्स्ट है दोस्तों, रिक्टर पैमाने का उपयोग होता है मापने के लिए, तो भूकंप की तीव्रता मापने के लिए जो है दोस्तों रिक्टर पैमाने का उपयोग किया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, भूकंप की तीव्रता का मापन किया जाता है, तो रिक्टर पैमाने पर जो है दोस्तों भूकंप की तीव्रता का मापन किया जाता है। नेक्स्ट है, सिस्मोमीटर मापता है, तो याद रखना है दोस्तों भूकंप की तीव्रता मापता है दोस्तों कौन सा, सॉरी भूकंप को मापने का यंत्र है दोस्तों सिस्मोमीटर। तो सिस्मोमीटर भूकंप मापन हेतु प्रयुक्त होता है। यह सिस्मोग्राफ का आंतरिक भाग है, जबकि हृदय गति को कार्डियोग्राम से तथा पेड़ों की वृद्धि को दर्शाने वाला यंत्र कौन सा है दोस्तों? तो क्रेस्कोग्राफ है, याद रखना है। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस यंत्र का भूकंप तरंगों के मापन के लिए प्रयोग किया जाता है? तो वह है दोस्तों सिस्मोग्राफ। सिस्मोग्राफ का प्रयोग जो है हम लोग दोस्तों भूकंप तरंगों के मापन के लिए करते हैं। तो सिस्मोग्राफ भूकंप का पता लगाने एवं उसे रिकॉर्ड करने के लिए प्रयोग किया जाने वाला एक उपकरण है। सिस्मोमीटर सिस्मोग्राफ का आंतरिक भाग होता है जो एक लोलक या फिर स्प्रिंग पर चढ़ा हुआ भार हो सकता है। हालांकि सामान्यतः इसे सिस्मोग्राफ के समानार्थी के रूप में ही प्रयोग किया जाता है। सिस्मोग्राफ जो है दोस्तों सिस्मोग्राफ उपकरण के विशिष्ट स्थानों पर भूकंप की रिकॉर्डिंग है। अतः सिस्मोग्राफ आमतौर पर एक इकाई के रूप में सिस्मोमीटर और उसकी रिकॉर्डिंग डिवाइस को संदर्भित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित भाषाओं में सुनामी शब्द किस भाषा से संबंधित है? तो यह जापानी भाषा से संबंधित है दोस्तों। कौन सा? तो सुनामी शब्द। तो दोस्तों सुनामी शब्द जापानी भाषा से संबंधित है। सु अर्थात बंदरगाह तथा नामी का अर्थ क्या होता है दोस्तों? तरंग। सुनामी तरंगों के फलस्वरूप समुद्र क्षेत्र में उठने वाले तरंगे हैं जो ऊंची उठी लहरों के साथ तटीय क्षेत्रों को भारी हानि पहुंचाता है। नेक्स्ट वर्ष 2004 के याद रखना है हिंद महासागर सागरीय भूकंप तथा उससे परिणामित सुनामी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही नहीं है? कौन सा कथन सही नहीं है दोस्तों?
काफ़ी लंबा स्टेटमेंट दिया गया, इसका डायरेक्ट आंसर में देख लेता हूँ। तो याद रखना दोस्तों, वर्तमान अनुमानों के अनुसार भूकंप जनित सुनामी ने समुद्र में डूब गई अनगिनत लाशों के अतिरिक्त 60 लाख से अधिक लोगों को मौत के घाट उतारा। यह स्टेटमेंट जो है दोस्तों सही नहीं है। अब यहाँ पर दिया गया काफ़ी सारा पॉइंट्स दोस्तों। 26 दिसंबर 2004 को हिंद महासागर स्थित इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप के पश्चिमी भाग पर समुद्र के अंदर आए रिक्टर स्केल पर 9.1 से 9.3 तीव्रता के भूकंप से उत्पन्न सुनामी लहरों से लगभग 2 लाख लोगों की मृत्यु हो गई दोस्तों। उपर्युक्त प्रश्न में सुनामी से संबंधित दिए गए तथ्यों का विवरण क्रमशः इस प्रकार है। कथन में एक में क्या है, इस शक्तिशाली भूकंप से 1200 किलोमीटर लंबी भ्रंश रेखा का 15 मीटर तक अधक्षेपण हुआ, सही है। यह अधक्षेपण बर्मी प्लेट के नीचे भारतीय प्लेट के खिसकने से हुआ। दूसरा स्टेटमेंट, हिंद महासागर में उठी इन सुनामी लहरों से इंडोनेशिया से लेकर पूर्वी अफ्रीका तट तक प्रभाव देखे गए। अधिकेंद्र से लगभग 8000 किलोमीटर की दूरी पर दक्षिण अफ्रीका में 8 व्यक्ति तथा सोमालिया में 300 से अधिक व्यक्ति मारे गए थे दोस्तों, याद रखना है। इससे लगभग 11 देश प्रभावित हुए थे 2004 में जो भूकंप आया था। इस सुनामी लहरों से लगभग 2 से 3 लाख लोगों के मारे जाने की आशंका व्यक्त की गई, न कि 50 लाख। अतः यह कथन पूर्ण रूप से गलत है, इसलिए जो स्टेटमेंट था दोस्तों गलत था। कथन डी क्या था, भूकंप प्रभावित भ्रंश रेखा की द्विक स्थिति लगभग उत्तर दक्षिण दिशा में थी, जिससे सुनामी लहरों की प्रबलता प्रबलतम शक्ति पूर्व पश्चिम दिशा में थी। परिणामतः बांग्लादेश में बहुत कम लोग हताहत हुए। नेक्स्ट दोस्तों, जापान के किस शहर ने हाल ही में विध्वंसकारी सुनामी एवं नाभिकीय विकिरण का सामना किया था? तो वह कौन सा शहर था दोस्तों? तो फुकुशिमा था। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी। तो दोस्तों 11 मार्च 2011 को जापान में आए, याद रखना है, भीषण भूकंप के फलस्वरूप उत्पन्न विध्वंसकारी सुनामी से फुकुशिमा शहर गहन रूप से प्रभावित हुआ था। इस त्रासदी में वहां लगभग परमाणु विद्युत संयंत्र भी क्षतिग्रस्त हो गए थे, जिससे वहां नाभिकीय विकिरण भी उत्पन्न हो गया था। नेक्स्ट दोस्तों, भारतीय उपमहाद्वीप का उत्तर पश्चिमी प्रदेश भूकंप ग्रहणशील है, जिसका कारण क्या है दोस्तों? इसका कारण है प्लेट टेक्टोनिक क्रिया। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो दोस्तों भारतीय उपमहाद्वीप का उत्तर पश्चिमी प्रदेश भूकंप ग्रहणशील है, जिसका प्रमुख कारण प्लेटों के सीमांत पर उसकी अवस्थिति है। यह क्षेत्र भारतीय प्लेट एवं यूरेशियन प्लेट का क्या है दोस्तों? तो अभिसरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी की सतह का वह भाग जिस पर भूकंपीय तरंगों को सर्वप्रथम रिकॉर्ड किया जाता है कहलाता है, सभी को मालूम होगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? वह क्या कहलाता है? तो अधिकेंद्र कहलाता है दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो भूकंप का सर्वप्रथम जहां उद्भव होता है उसे भूकंप मूल कहते हैं, तथा जहां पर भूकंपीय तरंगों को सर्वप्रथम रिकॉर्ड किया जाता है उसे अधिकेंद्र या एपिसेंटर कहा जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, कोकस प्लेट किनके मध्य पाई जाती है? अगेन वीवीआई सवाल है। कोकस प्लेट किनके मध्य पाई जाती है? तो याद रखना है मध्य अमेरिका एवं प्रशांत प्रशांत प्लेट के बीच पाई जाती है दोस्तों कोकस प्लेट। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की डिस्कशन। इस डिस्कशन में बस आज इतना ही। इस डिस्कशन, डिस्कशन में हम लोगों ने दोस्तों भूकंप से रिलेटेड जितने भी सवाल दिए गए थे घटना चक्र के, उनको हम लोगों ने कवर किया दोस्तों। तो जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे दोस्तों। साथ ही साथ अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो दोस्तों तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं हम लोग। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या बात करेंगे दोस्तों, तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग दोस्तों महाद्वीप से रिलेटेड जो सवाल दिए गए घटना चक्र में उनके विषय में हम लोग बात करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, थैंक यू।